Hello my dear students, so finally the day has come जिसके लिए आपने काफ़ी मेहनत की है, और क्योंकि आपने काफ़ी मेहनत की है तो ये बहुत नेचुरल है कि इस समय हमारे मन में फियर हो। फियर किस चीज़ का? कि पेपर कैसा आने वाला है, अगर पेपर टफ हुआ तो। तो ट्रस्ट मी गाइस, ये जो टफ सिचुएशंस हैं ये आपकी लाइफ में पहले बहुत बार आई हैं, और जब जब ये सिचुएशंस आई हैं इन्होंने आपको और एक बेहतर पर्सन बनाया है। आपने इन सिचुएशन से बहुत अच्छे से डील किया है। तो क्या हुआ एक बार अगर और ये सिचुएशन आ जाए तो कल जिन बातों का हमें ध्यान रखना है, यानी कल के लिए एक लास्ट सेशन है, लास्ट इंस्ट्रक्शन है आप लोगों के लिए, वेरी सिंपल वन। कल जो आपको टू आवर्स मिलने वाले हैं वो आपके जीवन के अनमोल टू आवर्स हैं, वो आपसे कोई नहीं छीन सकता है। आपका गोल सिर्फ इतना होना चाहिए कि ये जो टू आवर्स मुझे मिलेंगे इसका मुझे मैक्सिमम एफिशिएंसी के साथ में यूज लेना है। ये मैं कब ले पाऊंगा? जब मैं अपने माइंड को एकदम काम रखूंगा, जब मैं बाकी किसी चीज की चिंता नहीं करूंगा कि मेरा रिजल्ट ऐसा हुआ तो वैसा हुआ तो, ये सब मुझे नहीं सोचना है। मुझे सिर्फ ये सोचना है कि मेरा गोल है सबसे पहले identify the easy questions and make them correct, then I have to identify the moderate ones and make them correct, and then, uh, I'll follow for the difficult ones. That should be my strategy. Then I wish you all the best. Come out with beautiful smile. I am very confident about you, so you must be very confident about yourself. Bye-bye.